Hello everyone, welcome to Ravi Aditi classes. Friends, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एक अपकमिंग एग्जाम है जो कि है Intelligence Bureau का assistant central intelligence officer grade two के पोस्ट का। तो इससे रिलेटेड हम यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट 50 क्वेश्चंस कवर करने वाले हैं। तो देखिए, ये सीरीज़ ऑलरेडी चल रही थी, हमने इसका जो सेट वन है ऑलरेडी हमारे चैनल Ravi Aditi Classes में अपलोड किया हुआ है। तो अभी तक अगर आपने देखा नहीं है तो उसको भी जाके ज़रूर देखें। तो ये सीरीज़ चलने वाली है, तो अगर आप इस एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं ये वीडियो आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल होने वाली है। तो चलिए बिना देर करते हुए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, आपका पहला क्वेश्चन यहाँ पे रहेगा, Phulaich is a colourful festival of state of. तो देखिए फ्रेंड्स, फुलाइच है ना, आपको बताना है किस राज्य का रंगीन त्यौहार है। तो देखिए जो इसका राइट आंसर है ना फ्रेंड्स, ये हो जाएगा option number A, Himachal Pradesh. Himachal Pradesh का एक फेमस फेस्टिवल है फुलाइच। डिस्कस करते हैं कुछ और इंपॉर्टेंट फेस्टिवल्स जो भी होते हैं डिफरेंट स्टेट्स के। तो देखिए पहले हम देख लेते हैं हिमाचल प्रदेश, जैसे फुलाइच, उसके अलावा यहाँ पे रखादुमनी गोची फेस्टिवल मनाया जाता है। बात करें आंध्र प्रदेश की तो फ्रेंड्स यहाँ पे उगादी मनाई जाती है, दसरा मनाया जाता है, डेक्कन फेस्टिवल और ब्रह्मोत्सवम मनाया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट बात करेंगे मध्य प्रदेश, यहाँ पे लोक रंग उत्सव, तेजाजी, खजुराहो फेस्टिवल मनाया जाता है। मेघालय में नोंगक्रेम, खासीस, वांगला, साजीबू, चिरोबा, ये सारे फेस्टिवल्स मनाए जाते हैं। बात करें राजस्थान तो फ्रेंड्स यहाँ का फेमस फेस्टिवल है गंगौर, जो काफ़ी एग्जाम्स में देखा जाता है। इसके अलावा तीज और बूंदी भी राजस्थान के त्यौहार हैं। नेक्स्ट है तेलंगाना, यहाँ पे बोनालू और बतुकम्मा मनाया जाता है। और नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश, यहाँ पे मनाया जाता है रामनवमी, गंगा महोत्सव, नवरात्रि और खिचड़ी। ठीक है, तो ये फ्रेंड्स जो भी इंपॉर्टेंट फेस्टिवल्स हैं मैंने आपके लिए यहाँ पे इंक्लूड किया, जो एग्जाम में देखे जाते हैं अक्सर। तो फ्रेंड्स आपका अगला क्वेश्चन है, which king of Magadha was called as the destroyer of all Kshatriyas. तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको बताना है कि मगध के कौन से ऐसे राजा थे जिन्हें यहाँ पे सभी क्षत्रियों का विनाशक कहा जाता था। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर है ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, महापद्म नंदा। ठीक है, महापद्म नंदा को कहा जाता था the destroyer of all Kshatriyas. देखिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को डिस्कस करें तो फ्रेंड्स फर्स्ट एम्परर थे नंदा डायनेस्टी के महापद्म नंदा। ठीक है, नंदा डायनेस्टी के ये फर्स्ट एम्परर रहे हैं। इसके अलावा ये बेटे थे लास्ट शिशुनाग किंग जिनका नाम है महानंदिन। ठीक है, तो महानंदिन के बेटे थे महापद्म नंदा। फ्रेंड्स आगे बढ़ेंगे और आपका अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, who is the author of my unforgettable memories. तो देखिए फ्रेंड्स काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पे ये बुक आती है। तो देखिए माई अनफॉरगेटेबल मेमोरीज, इस बुक की लेखक रही हैं ममता बनर्जी। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। देखिए बात करें ममता बनर्जी जी के बारे में तो ये जो हैं ये एक रिनाउंड पॉलिटिशियन है, इंडियन पॉलिटिशियन है और ये बिलोंग करती हैं All India Trinamool Congress party से। फ्रेंड्स ये सीएम है वेस्ट बंगाल की। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पे इन्होंने ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस को स्टैब्लिश किया था 1998 में। इनके द्वारा जो फेमस बुक्स लिखी गई हैं वो देख लेते हैं। तो देखिए उपलब्धि इन्होंने लिखी है, struggle for existence, India in distress, a world without water, इसके अलावा why we are saying no C A, no N R C, no N P R. तो ये पांचों बुक्स जो आप देख रहे हैं ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके अपकमिंग एग्जाम्स के लिए, जो कि लिखी गई हैं बाय ममता बनर्जी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। The unit in which electric conductance is measured is. तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे इलेक्ट्रिक कंडक्टेंस की बात करी जा रही है, यानी कि विद्युत चालकता। तो आपको बताना है इसको किससे मापा जाता है। ठीक है, तो इसको जो है इलेक्ट्रिक कंडक्टेंस को मापा जाता है सीमेंस से। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। इसके अलावा बात करें फ्रेंड्स यहाँ पे ओम, तो देखिए ओम को रेजिस्टेंस मेजर करने के लिए यूज़ किया जाता है। फेराड की बात करें तो कैपेसिटेंस के लिए यूज़ किया जाता है। और नेक्स्ट है टेस्ला, जिसको मैग्नेटिक इंडक्शन के लिए यूज़ किया जाता है। ठीक है, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट यूनिट्स हैं जो आपको याद रखना है। ठीक है, इसके अलावा और भी मैंने आपके लिए इंक्लूड किए हैं इंपॉर्टेंट एसआई यूनिट्स, तो देख लीजिए उनको। यहाँ पे फोर्स एंड वेट, इसके लिए न्यूटन यूज़ किया जाता है। फ्रीक्वेंसी के लिए हर्ट्ज, ये काफ़ी एग्जाम में देखा जाता है, इसको डबल स्टार मार्क करें। इलेक्ट्रिक चार्ज के लिए कूलम यूज़ किया जाता है। इलेक्ट्रिक पोटेंशियल के लिए वोल्ट, इंडक्टेंस के लिए हेनरी, मैग्नेटिक फ्लक्स के लिए वेबर, एनर्जी, वर्क और हीट के लिए जूल यूज़ किया जाता है। और फ्रेंड्स पावर, पावर के लिए वॉट यूज़ किया जाता है। ये भी काफ़ी एग्जाम्स में आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, तो ये है मोस्ट इंपॉर्टेंट यूनिट्स जो आपको यहाँ पे याद रखने हैं। ठीक है, आगे बढ़ेंगे। अगला question, Mariana Trench, the deepest part of earth lies in which ocean. तो देखिए फ्रेंड्स मरियाना ट्रेंच ये पृथ्वी का सबसे गहरा हिस्सा है, आपको बताना है ये कौन से महासागर में है। ठीक है, तो ये है फ्रेंड्स इनमें से पैसिफिक ओशन में। Right answer option number A हो जाएगा। Next question, in which year was Khalsa tradition initiated. तो फ्रेंड्स खालसा परंपरा को कब शुरू किया गया था? तो इसको जो है फ्रेंड्स शुरू किया गया था 1699 में। तो इससे ज़रूर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए खालसा ट्रेडिशन को 1699 में किसके द्वारा, जो टेंथ गुरु थे सिखिज्म के, गुरु गोबिंद सिंह जी, इनके द्वारा स्टार्ट किया गया था। राइट, चलिए आगे बढ़ेंगे फ्रेंड्स आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देख रहे हैं आप ये सारे क्वेश्चंस जो है ना फ्रेंड्स काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए। तो आईबी से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसके साथ यहाँ पे कुछ कुछ क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी हैं, तो हमने यहाँ पे आपके लिए उससे रिलेटेड जो भी एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है उनको इंक्लूड किया है। ठीक है, बढ़ेंगे आगे। देखिए, who is the recipient of first professor P C Mahalanobis award in official statistics for life time achievement. तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे लाइफ टाइम अचीवमेंट के लिए पहला professor P C Mahalanobis award जो है ना ये दिया गया था सी रंगराजन को। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो इनके बारे में देख लेते हैं यहाँ पे। देखिए ये जो पीसी महालनोबिस अवार्ड है ना, इसको स्टार्ट किया गया था by ministry of statistics and programme implementation, जिसको हम मॉस्पी यानी कि शॉर्ट फॉर्म में मॉस्पी कहते हैं। ठीक है, तो ये अवार्ड जो है फोर्टीन्थ नेशनल स्टैटिस्टिक्स डे के दिन दिया गया था, जो कि जून ट्वेंटी नाइन्थ है। ठीक है, तो जून ट्वेंटी नाइन को ये अवार्ड दिया जाता है। इसके अलावा फ्रेंड्स आरबीआई के एक्स गवर्नर रह चुके हैं सी रंगराजन। ठीक है, जिनके बारे में अभी हमने डिस्कस किया है ना, सी रंगराजन जो आप पिक्चर देख रहे हैं, इनको दिया गया था पीसी महालनोबिस अवार्ड। तो अब यहाँ पे बात आरबीआई की आई है, है ना, तो इससे रिलेटेड यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को देखिए। आरबीआई यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, इसका फुल फॉर्म है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई महाराष्ट्र में है। इसके अलावा बात करें स्टैब्लिश कब किया गया, काफ़ी एग्जाम्स में देखा जाता है, तो इसको स्टैब्लिश किया गया है फर्स्ट अप्रैल 1935 को। नेक्स्ट फ्रेंड्स यहाँ के अभी फ़िलहाल जो प्रेजेंट गवर्नर है ना, ये हैं शक्तिकांत दास। और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ जाता है कि फ्रेंड्स इसको किस कमेटी के रिकमेंडेशन से स्टैब्लिश किया गया था, तो इसको स्टैब्लिश किया गया था बाय हिल्टन यंग कमीशन। ये आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाता है। ओके, आगे बढ़ेंगे। देखिए which among the following is the heaviest gas, तो इनमें से आपको बताना है कि सबसे भारी गैस कौन सा है। तो इसका जो राइट आंसर है ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए रेडॉन। ठीक है, तो रेडॉन जो है इनमें से सबसे हैवीएस्ट गैस होता है। आगे देखिएगा फ्रेंड्स, तो अच्छा इससे पहले हम यहाँ पे जो बाकी आप देख रहे हैं इनसे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को डिस्कस कर लेते हैं। देखिए आपके लिए एटॉमिक नंबर जो होता है एलिमेंट्स के वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो आप जो नाइट्रोजन देख रहे हैं इसका जो एटॉमिक नंबर है ये सेवन होता है। हीलियम की बात करें तो इसका एटॉमिक नंबर टू है और फ्रेंड्स ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर एट होता है। ठीक है, तो आपको कुछ कुछ ऐसे एटॉमिक नंबर्स याद रखने हैं एलिमेंट्स के। मैं आपको जो अपकमिंग सीरीज़ है इस क्वेश्चंस के, इसमें आपको मैं बाकी भी जो एटॉमिक नंबर्स है उससे रिलेटेड क्वेश्चंस लेके आऊँगी। ठीक है, तो वीडियोस जो हैं आप सीरीज़ के जो चल रही हैं इसको ज़रूर देखें। चलिए आगे बढ़ेंगे। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है who out of the following is the maestro of santoor. तो यहाँ पे देखिए आपको बताना है इनमें से कौन है जो संतूर वादक है। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा friends option number B Pandit Shiv Kumar Sharma. Pandit Shiv Kumar Sharma, ये आप जो पिक्चर देख रहे हैं ये हैं संतूर वादक। इसके अलावा हम डिस्कस कर लेते हैं बाकी इंस्ट्रूमेंट्स और उनसे रिलेटेड फेमस एक्सपोनेंट्स को। तो पहले बात आई है संतूर, तो इससे रिलेटेड देखिए भजन सोपोरी, तरुण भट्टाचार्य, शिव कुमार शर्मा, ये सारे माइस्ट्रोज हैं संतूर से। नेक्स्ट है सितार, पंडित रविशंकर, मुश्ताक अली खान और परवेज़ खान, ये हैं सितार। ठीक है, नेक्स्ट बात करें सरोद, तो ये प्ले किया जाता है बाय अमजद अली खान, अलाउद्दीन खान और शरा रानी। नेक्स्ट है फ्रेंड्स सारंगी, तो अब्दुल लतीफ़ खान और रमेश मिश्रा, इनके द्वारा सारंगी प्ले किया जाता है। और नेक्स्ट है रुद्रवीणा, इसको असद अली खान के द्वारा प्ले किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा फ्रेंड्स आपका यहाँ पे, देखिए who was the first chairman of ISRO. तो देखिए फ्रेंड्स, पहले इसरो के चेयरमैन कौन रहे हैं, अध्यक्ष, तो ये रहे हैं Vikram Sarabhai. Option number C इसका राइट आंसर है। बात कर ले विक्रम विक्रम साराभाई की, तो आप ये जो पिक्चर देख रहे हैं ये है विक्रम साराभाई जी। तो ये रिनाउंड फिजिसिस्ट थे, ओके। इसके अलावा ये एस्ट्रोनॉमर भी थे और इन्होंने ही इंडिया में जो स्पेस रिसर्च है इसको स्टार्ट किया है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आपसे पूछा जाए कि who initiated space research in India, तो इसका राइट आंसर भी हो जाएगा विक्रम साराभाई, ठीक है। तो स्पेस रिसर्च में इनका काफ़ी प्रोमिनेंट रोल है और इन्होंने ही इसरो को स्टैब्लिश किया है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे बात आई है इसरो की, तो इसके बारे में इसरो यानी कि इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, जिसने हाल ही में जो है चंद्रयान थ्री और आदित्य एल वन मिशन को यहाँ पे कंडक्ट किया था। देखिए हेडक्वार्टर इसका बेंगलुरु कर्नाटका में है। स्टैब्लिश इसको फिफ्टीन अगस्त 1969 को किया गया और इसके करंट चेयरमैन जो हैं ये हैं S Somanath. Right, next question, where is the Salar Jung museum located? तो फ्रेंड्स सालारजंग म्यूजियम जो है ये लोकेटेड है हैदराबाद में। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, Kud dance is one of the most popular folk dance of, तो देख रहे हैं आप यहाँ पे कुड डांस है ना, ये एक मोस्ट पॉपुलर फोक डांस है इनमें से जम्मू एंड कश्मीर का। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो देखिए हम यहाँ पे आपके लिए लेकर आए हैं कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट डांस फॉर्म्स जो डिफरेंट स्टेट से एग्जाम में काफ़ी बार पूछे जाते हैं। तो आंध्र प्रदेश से आप यहाँ पे देख रहे हैं कुचिपुड़ी, विलासिनी नाट्यम, आंध्र नाट्यम, इसके अलावा देखिए भामकल्पम, वीरनाट्यम, डप्पू, तापेता गुल्लू, लंबाडी, दिमसा, कोलाटम, भुट्टा बमलू। तो ये सारे जो हैं आंध्र प्रदेश के फोक डांसेस हैं। इसके अलावा बात करें असम, तो यहाँ पे देखिए बीहू, बिछुआ, नट पूजा, महारास, काली गोपाल, इसके अलावा बुकुरुम्बा, नागा डांस, खेल गोपाल, तबाल चोंगली, केनॉय और इसके बाद झुमुरा होज होब जनाई, ठीक है। तो ये हैं folk dances of Assam. Next है बिहार, तो यहाँ से आता है जाट जटिन, बाको बखेन, पनवरिया, सामा चाकवा और विदेशिया, ठीक है। तो ये आप इन सबको एक बार जस्ट रीड करके याद करने की कोशिश करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the one half of the wave height called. तो देखिए वन हाफ ऑफ वेव को फ्रेंड्स यहाँ पे कहा जाता है wave amplitude. Option number B इसका राइट आंसर है। तो आप ये जो देख रहे हैं ये है amplitude. Next question, a person with which blood group will be a universal donor. तो फ्रेंड्स आपको बताना है ऐसा कौन सा ब्लड ग्रुप है जो यूनिवर्सल डोनर होता है। तो इसका जो राइट आंसर है फ्रेंड्स ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी ओ, ठीक है। तो ओ ब्लड ग्रुप जो होता है ये यूनिवर्सल डोनर होते हैं। तो देखिए यहाँ पे बात कर लेते हैं इसके बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। तो देखिए ओ नेगेटिव जो होता है फ्रेंड्स ये यूनिवर्सल डोनर होते हैं और ए बी पॉजिटिव जो होते हैं ये यूनिवर्सल रेसिपिएंट होते हैं, यानी कि ये किसी से भी ब्लड ले सकते हैं और ओ नेगेटिव वाले किसी को भी ब्लड दे सकते हैं, ठीक है। तो ये पॉइंट्स आपके लिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है।
नेक्स्ट है friends, arrange the following events in chronological order. तो यहाँ पे कुछ आपको दिया गया है, आपको बताना है एंशिएंट हिस्ट्री से रिलेटेड है, इसको आपको यहाँ पे क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में यहाँ पे इसको सेट करना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए जो आप देख रहे हैं एक्सेशन ऑफ बिंदुसार, ये सबसे पहले हुआ है, तो पहले आप इसको टू को रखें। इसके बाद फ्रेंड्स हुआ है कलिंगा वॉर और इसके बाद आया है शुंगा डायनेस्टी। तो ये इस तरीके से सेट होता है टू वन थ्री, राइट। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए मैं आपको यहाँ पे क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर जो है इन हिस्ट्री की वो दिखा देती हूँ। यहाँ पे आप देख रहे हैं ये है एंशिएंट हिस्ट्री के सारे जो भी डायनेस्टीज़ थी वो सब हैं। इसके बाद यहाँ पे देखिए क्लासिकल में इसकी पूरी सीरीज़ मैंने आपके लिए इंक्लूड की है, मिडेवल और मॉडर्न भी यहाँ पे इंक्लूडेड है। तो जस्ट आप इसे रीड करें क्योंकि एग्जाम में कहीं से भी आपसे आप पूछा जा सकता है कि आप इसे अरेंज करें, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे। Which of the following pair of national park and state is correct. तो यहाँ पे आपको दिया गया है दो ऑप्शन, आपको बताना है इनमें से कौन सा सही है। तो देखिए फ्रेंड्स, किश्तवाड़ नेशनल पार्क जो है ना ये लोकेटेड है जम्मू कश्मीर में, ये बिल्कुल यहाँ पे सही है। इसके अलावा बात करें मानस नेशनल पार्क की, ये मध्य प्रदेश यहाँ पे बताया जा रहा है, बट मानस नेशनल पार्क जो है मध्य प्रदेश में नहीं है। मानस नेशनल पार्क कहाँ पे है? ये है असम में। तो यहाँ पे ऑप्शन क्या हो जाएगा, ओनली वन करेक्ट हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट आंसर है। देखिए आगे बात करें तो मानस नेशनल पार्क ये एक नेशनल पार्क है जहाँ पे प्रोजेक्ट टाइगर रिजर्व है और ये एक एलिफेंट रिजर्व भी है। कहाँ पे है? असम, इंडिया में। नेक्स्ट है who was the winner of first Indian Premier League. तो फ्रेंड्स पहला जो आईपीएल हुआ था उसके विनर कौन रहे थे? तो इसके जो विनर है फ्रेंड्स ये रहे हैं Rajasthan Royals. Option number B इसका राइट आंसर है। देखिए बात करें तो राजस्थान रॉयल्स ने चेन्नई सुपर किंग्स को डिफीट किया था 2008 में। तो जो पहला आईपीएल हुआ था वो 2008 में हुआ था और राजस्थान रॉयल्स जीते थे। रनर अप कौन थी? चेन्नई सुपर किंग्स थी। और फ्रेंड्स यूसुफ पठान को यहाँ पे दिया गया था प्लेयर ऑफ द मैच. इसके अलावा शेन वॉटसन को दिया गया था प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट। तो ये पॉइंट्स यहाँ से आपको याद रखने हैं। Next question, doctor A P J Abdul Kalam has not written which of the following books. तो यहाँ पे कुछ बुक्स के नाम हैं, आपको बताना है इनमें से ऐसा कौन सा बुक है जिसको A P J Abdul Kalam जी ने नहीं लिखा है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स, देखिए target three billion, the luminous sparks, advantage India, ये तीनों उनके द्वारा लिखी गई हैं। Response in the living and non living, ये इनके द्वारा नहीं लिखी गई। तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। इसके अलावा डिस्कस करें doctor A P J Abdul Kalam के जो फेमस जो बुक्स हैं लिखे गए इनके द्वारा, तो देखिए विंग्स ऑफ फायर जो काफ़ी प्रोमिनेंट बुक है, एग्जाम में काफ़ी बार देखी जाती है। A vision for the new millennium, guiding souls, life tree और फैमिली एंड द नेशन, ये जो बुक्स हैं ये लिखी गई हैं by doctor A P J Abdul Kalam. Next, which of the following temple is located at Kanchipuram. तो इनमें से कंचीपुरम में लोकेटेड है एक बारेश्वर टेम्पल, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है।
तो फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगी कि हमारी जो पेड पीडीएफ की वेबसाइट है ना, ये लॉन्च हो गई है। ये है W W W dot Ravi books P D F dot com. यहाँ पे आपको रवि सर की जीके और करंट अफेयर्स की जो पीडीएफ है ये दोनों मिल जाएगी, इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम दोनों में, राइट। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं, अगर आप चाहते हैं इनसे रीड करना, तो आप इस वेबसाइट से जाके उनको बाय कर सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स, आपको यहाँ पे जो है पूरे वन ईयर का जो 2023 का Yearly Current Affairs का पीडीएफ है ये भी अवेलेबल किया गया है। तो अगर आप चाहें तो यहाँ से जाके के बाय कर सकते हैं। ओके, चलिए वापस आ जाते हैं टॉपिक के ऊपर। नेक्स्ट है, in which of the following state is the site of Ajanta caves situated. तो देखिए फ्रेंड्स, अजंता केव्स जो है ना ये लोकेटेड है महाराष्ट्र में। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे बात कर लेते हैं जो सारे केव्स हैं इंडिया में उनके बारे में, कहाँ कहाँ पे ये लोकेटेड है। तो देखिए मध्य प्रदेश में लोकेटेड है बाघ केव्स। नेक्स्ट बात करें तमिलनाडु, तो यहाँ पे वरा केव्स हैं। नेक्स्ट आंध्र प्रदेश में बोरा केव्स हैं। उड़ीसा में है उदयगिरी केव्स। बिहार की बात करें तो यहाँ पे है बराबर केव्स। कर्नाटका में है बादामी केव्स और महाराष्ट्र में है अजंता, एलोरा केव्स, भाजा केव्स, एलिफेंटा केव्स और कन्हेरी केव्स। तो ये सारे जो केव्स हैं इंडिया में लोकेटेड हैं डिफरेंट पार्ट्स ऑफ इंडिया में। तो जो भी डिफरेंट स्टेट्स हैं आप यहाँ पे देख सकते हैं कौन-कौन से स्टेट में कौन-कौन से केव्स लोकेटेड हैं। ओके, चलिए आगे बढ़ेंगे। Next question, Ghoomar is a dance form associated with which of the following state. तो घूमर डांस फॉर्म जो है फ्रेंड्स ये राजस्थान से है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला question, access to internet is a fundamental right under which article of Indian constitution. तो यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि एक्सेस टू इंटरनेट जो है ये कौन से फंडामेंटल राइट के अंदर आता है, ठीक है। तो ये आता है अंडर आर्टिकल 19, तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। आगे बढ़ते हैं और फ्रेंड्स आपका अगला क्वेश्चन रहेगा यहाँ पे, members of which of the following phyla are commonly known as sea walnuts. तो देखिए जो एनिमल किंगडम होता है, ठीक है, बायोलॉजी का ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एनिमल किंगडम को फ्रेंड्स जो है डिफरेंट फाइलम्स में डिवाइड किया गया है। तो उनमें से आपको देखिए यहाँ पे जैसे देख रहे हैं ये सारे जो फाइलम्स हैं हम आगे इसी वीडियो में डिस्कस करेंगे उनके बारे में। तो आपको बताना है जो सी वॉलनट्स होते हैं ये कौन से फाइलम में आते हैं, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर है ये हो जाएगा option number B Ctenophora, right. तो ये आप देख रहे हैं ये है सी वॉलनट्स, ये कुछ ऐसे दिखते हैं और ये आते हैं अंडर टीनोफोरा। तो आगे हम वीडियो में डिस्कस करेंगे। ओके, तो देखिए इसके बारे में देख लीजिए, जो फाइलम टीनोफोरा होता है इसको हम सी वॉलनट्स या फिर कॉम जेलीज कहते हैं, ठीक है। एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है कि Ctenophora are also called as, तो ऑप्शन में सी वॉलनट्स हो या कॉम जेलीज, तो वो राइट हो जाएगा। इसके अलावा फ्रेंड्स इनकी जो एक यूनिक प्रॉपर्टी होती है, ठीक है, वो होती है बायोल्यूमिनेसेंस। यहाँ पे इसका मतलब ये होता है कि जो प्रॉपर्टी है ये एक लिविंग ऑर्गेनिज्म की, जहाँ पे ये लाइट एमिट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये देखा जाता है फाइलम टीनोफोरा में। ओके, फ्रेंड्स आगे बढ़ेंगे और आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है McMahon line is the boundary line between which two countries. तो देखिए मैकमोहन लाइन फ्रेंड्स ये है border line between India and China. तो आप जो देख रहे हैं यहाँ पे ये है लाइन जिसको हम मैकमोहन लाइन के नाम से जानते हैं, और ये है चाइना और ये है इंडिया। ओके, तो ये अरुणाचल प्रदेश जो है इंडिया के, वहाँ पे इसका बॉर्डर पड़ता है। आगे बढ़ते हैं, next question, who among the following is the author of the book the audacity of hope. तो फ्रेंड्स ये देखिए बुक है the audacity of hope, इसको जो है लिखा गया है इनमें से बराक ओबामा के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके अलावा बात करें बराक ओबामा के जो फेमस प्रोमिनेंट बुक्स हैं उनके बारे में, तो देखिए ए प्रॉमिस लैंड इनके द्वारा लिखी गई है, dreams from my father, renegades born in USA और the audacity of hope, ये चारों बुक्स जो हैं ये इंपॉर्टेंट है और ये लिखी गई हैं by Barack Obama, right. Friends कुछ और ऑथर्स हैं जिनके एग्जाम में जो है क्वेश्चंस, मतलब जो बुक्स हैं उनके बारे में क्वेश्चंस काफ़ी बार देखे जाते हैं, जैसे कि है शशि थरूर, इनके बुक्स जो हैं काफ़ी एग्जाम्स में देखे जाते हैं। तो इनके बुक्स को डिस्कस कर लेते हैं यहाँ पे। तो देखिए इन्होंने लिखा है the great Indian novel, ठीक है, the great Indian novel इन्होंने लिखा है। इसके अलावा बात करें इन्होंने लिखा है शो बिजनेस, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे तो देखिए रायट ए लव स्टोरी, ये भी इन्होंने ही लिखी है। इसके अलावा फ्रेंड्स इनके द्वारा लिखी गई बुक है इंडियन शास्त्रा, ठीक है। और इनकी जो मोस्ट फेमस बुक है वो है एन एरा ऑफ डार्कनेस, जो काफ़ी एग्जाम्स में देखा गया है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स यहाँ पे बात करें इनकी और भी बुक्स, तो देखिए द हिंदू वे भी इनके द्वारा लिखी गई है, ठीक है। तो ये कुछ बुक्स हैं जो शशि थरूर के द्वारा लिखी गई हैं और एग्जाम में काफ़ी बार देखी जाती हैं, तो इनको भी आप यहाँ पे याद रखें। इसके अलावा जो है जवाहरलाल नेहरू की बुक्स को भी काफ़ी एग्जाम्स में देखा जाता है। तो जैसे देखिए इनकी बुक है the glimpses of world history, जो काफ़ी एग्जाम्स में देखी जाती है, ठीक है, glimpses of world history. Next बात करें वर्ड्स ऑफ फ्रीडम इनके द्वारा ही लिखी गई है, राइट। और नेक्स्ट है डिस्कवरी ऑफ इंडिया, तो ये बुक भी इनके द्वारा लिखी गई है। तो ये कुछ प्रोमिनेंट ऑथर्स हैं जो आपको याद रखने हैं, और भी जो हैं ऑथर्स हम आगे आने वाले जो वीडियोस हैं वहाँ पे डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे। Which among the following is incorrect about vice president. तो देखिए आपको बताना इनमें से कौन सा गलत है स्टेटमेंट। पहला है कि member of state legislature do not take part in election, ये बिल्कुल यहाँ पे सही है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है he is the ex officio chairman of Rajya Sabha, तो राज्यसभा के एक्स ऑफिशियो चेयरमैन होते हैं वाइस प्रेसिडेंट, ये भी बिल्कुल सही है। और नेक्स्ट है the vice president is elected for five years, तो ये भी बिल्कुल सही है, वाइस प्रेसिडेंट पाँच साल के लिए इलेक्ट होते हैं। तो बचा जो लास्ट ऑप्शन है he can be removed from his office by president approved through resolution passed by Lok Sabha and Rajya Sabha, तो ये स्टेटमेंट गलत है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है।
चलिए आगे बढ़ेंगे। Which of the following catalyst is used generally during the hydrogenation of alkenes? Very important. तो फ्रेंड्स ये देखिए केमिस्ट्री का काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ जाता है। तो देखिए कैटलिस्ट क्या करते हैं, जो भी केमिकल रिएक्शन होते हैं उसको फास्ट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो हाइड्रोजनेशन ऑफ एल्कीन्स है, इस प्रोसेस को करने के लिए कुछ कैटलिस्ट यूज़ किए जाते हैं। तो आपको बताना है वो कौन से ऐसे कैटलिस्ट हैं जिनको यूज़ किया जाता है। तो देखिए वो है प्लैटिनम, पैलेडियम, निकल। तो ये तीनों का ही यूज़ इसमें किया जाता है, ठीक है। तो राइट आंसर है option number D, all of the above. चलिए next question, Gipmochi mountain lies between China, Bhutan and Indian state of. तो देखिए फ्रेंड्स गिपमोची माउंटेन जो है ये लाई करता है between China, Bhutan and India. तो इंडिया के कौन से स्टेट में ये लाई करता है ये आपको बताना है, ठीक है। तो आप पिक्चर देखिए, आपको इजीली समझ में आएगा। ये आप देख रहे हैं ये है इंडिया और ये है चाइना और ये जो आप देख रहे हैं ये है भूटान, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये है गिपमोची, ठीक है, और गिपमोची भूटान और ये सिक्किम, इंडिया के सिक्किम में पड़ता है और ये चाइना, ठीक है। तो राइट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए आपका अगला क्वेश्चन है, which Indian state is known as land of five rivers. तो देखिए कौन से इंडियन स्टेट को पांच नदियों की भूमि कहा जाता है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पंजाब। तो डिस्कस करते हैं क्यों ऐसा कहा जाता है। देखिए फ्रेंड्स पंजाब जो है ये नॉर्थ वेस्ट रीजन में आता है इंडिया के और ये एक मोस्ट प्रॉस्परस स्टेट है। बात करें पंजाब तो ये दो वर्ड से बना हुआ है, नाम में देखिएगा पंच यानी कि फाइव होता है जिसका मीनिंग, और आब यानी कि वाटर होता है, यानी कि फाइव वाटर है ना। तो लैंड ऑफ फाइव रिवर्स इस तरीके से इसका नाम आया है। तो वो कौन से ऐसे फाइव रिवर है जो यहाँ पे बहते हैं? देखिए सतलज, ब्यास, रावी, चिनाब और झेलम, ये फाइव रिवर्स यहाँ पे बहते हैं, इसीलिए इसका नाम है land of five rivers. Okay, आपका अगला question, term butterfly is associated with which of the following sport. तो टर्म बटरफ्लाई को यूज़ किया जाता है फ्रेंड्स स्विमिंग में। चलिए आगे बढ़ेंगे, the World Health Organization was established in which year. तो फ्रेंड्स यहाँ पे वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन यानी कि विश्व स्वास्थ्य संगठन, इसको स्टैब्लिश किया गया है 1948 में। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद बात करें डब्ल्यू एच ओ के बारे में, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, इसको स्टैब्लिश किया गया था अप्रैल सेवन्थ 1948 को। हेडक्वार्टर जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। डायरेक्टर जनरल इसके हैं टेड्रोस एधानम गैब्रिएसस। इसके अलावा यहाँ पे डेप्यूटी डायरेक्टर जनरल हैं सौम्या स्वामीनाथन और करंट मेंबर्स जो हैं इसमें ये हैं 194। ओके, तो ये सारे पॉइंट्स यहाँ पे आप याद रखिएगा डब्ल्यू एच ओ से रिलेटेड। चलिए आगे बढ़ेंगे, the most dangerous effect of excessive deforestation is. तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स अत्याधिक वनों की कटाई का सबसे खतरनाक प्रभाव क्या होता है ये आपको बताना है, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है option number C, destruction of habitat of plant and animal, ठीक है। तो जो वाइल्ड लाइफ है और जो प्लांट्स हैं उसका डिस्ट्रक्शन, ये सबसे डेंजरस इफेक्ट है एक्सेसिव डिफॉरेस्टेशन का। सॉइल इरोजन भी यहाँ पे इफेक्ट होता है डिफॉरेस्टेशन का, बट जो अगर आपसे डेंजरस इफेक्ट पूछा गया है ना तो इसका right answer option number C हो जाएगा। चलिए अगला question, there is a heavy rainfall in the month of October and November in. तो अक्टूबर और नवंबर के महीने में इनमें से कौन से प्लेसेस में सबसे ज़्यादा रेनफॉल देखा जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स यहाँ पे option number D, Coromandel coast. तो कोरोमंडल कोस्ट जो है ये देखिए आप तमिलनाडु के इस बॉर्डर में पाया जाता है और यहाँ पे सबसे ज़्यादा रेन देखा जाता है, ठीक है। Next question, Tippani is a theatre form of which state? तो फ्रेंड्स टिप्पणी जो है ये एक थिएटर फॉर्म है गुजरात का। Option number C right answer हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, which of which is the longest mountain range in the world. देखिए आपसे लॉन्गेस्ट पूछा जा रहा है, not tallest, ठीक है, टॉलेस्ट नहीं है, लॉन्गेस्ट पूछा जा रहा है। टॉलेस्ट हो तो हिमालय होगा, लॉन्गेस्ट का आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स यहाँ पे एंडीज, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। देखिए आप इसको इमेज में, ये आप देख रहे हैं साउथ अमेरिका, तो ये पूरा यहाँ पे लाई करता है the Andes mountain, ठीक है। तो अगर आपसे टॉलेस्ट बोले तो हिमालय होगा और लॉन्गेस्ट या लार्जेस्ट बोले तो इंडस इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, Kamakhya temple is located at. तो फ्रेंड्स कामाख्या मंदिर जो है ना फ्रेंड्स ये लोकेटेड है असम के गुवाहाटी में। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके अलावा देखिए यहाँ पे एक काफ़ी फेमस फेस्टिवल होता है जो कि है अम्बुबाची मेला, जो एग्जाम में काफ़ी बार देखा जाता है, ये इसी टेम्पल में किया जाता है। ओके, आगे बढ़ेंगे, अगला question, where is the headquarter of SIDBI located? तो सिडबी का लोके, जो हेडक्वार्टर है ये लोकेटेड है लखनऊ में। इसके अलावा फ्रेंड्स मुंबई में जो मेजर बैंक्स हैं उसके हेडक्वार्टर्स देखे जाते हैं, जैसे देखिए आरबीआई, एसबीआई, नाबार्ड, है ना, तो ये सारे जो हैं इसके हेडक्वार्टर्स लोकेटेड हैं मुंबई में। दिल्ली की बात करें तो दिल्ली में जो है मेन जो गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस हैं उसके हेडक्वार्टर्स लोकेटेड हैं। तो जैसे आप देखिए इंडियन आर्मी है ना, एयरफोर्स, इस तरीके से इनके हेडक्वार्टर्स दिल्ली में होते हैं। बेंगलोर की बात करें तो बेंगलोर में जो है लोकेटेड है इसरो का हेडक्वार्टर। हैदराबाद की बात करें तो यहाँ पे लोकेटेड है, तो यहाँ पे है I R D A I का हेडक्वार्टर, ठीक है। तो इस तरीके से फ्रेंड्स सारे हेडक्वार्टर्स भी आपको पता होने चाहिए। फिलहाल जो सिडबी का हेडक्वार्टर है ये लखनऊ में लोकेटेड है। बात करें सिडबी की तो फुल फॉर्म है small industries development bank of India. Headquarter Lucknow Uttar Pradesh में है और इसको स्टैब्लिश किया गया था सेकेंड अप्रैल 1990 को, राइट। चलिए आगे बढ़ेंगे। Next question, which of the following is known as Manchester of India? तो देखिए भारत का मैनचेस्टर इनमें से कहा जाता है फ्रेंड्स अहमदाबाद को। Right answer option number A हो जाएगा। इसके अलावा अगर आपसे पूछा जाए मैनचेस्टर ऑफ नॉर्थ इंडिया, ठीक है, अगर मैनचेस्टर ऑफ नॉर्थ इंडिया आपसे पूछा जाए तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कानपुर। और फ्रेंड्स सेम अगर आपसे मैनचेस्टर ऑफ साउथ इंडिया पूछा जाए, ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कोयम्बतूर। तो ये तीनों याद रखिए, मैनचेस्टर ऑफ इंडिया अहमदाबाद है, Manchester of North India Kanpur है और मैनचेस्टर ऑफ साउथ इंडिया है कोयम्बतूर। आगे बढ़ते हैं, next question, twenty second March is celebrated as. तो देखिए 22 मार्च को इनमें से कौन सा दिन मनाया जाता है? राइट आंसर हो जाएगा friends world water day, option number B. बात करें एनवायरनमेंट डे तो ये फिफ्थ जून को मनाया जाता है। टीचर्स डे मनाया जाता है फिफ्थ सितंबर को।
और अर्थ डे मनाया जाता है ट्वेंटी सेकेंड अप्रैल को। ये सारे डेट्स को भी आप याद रखें। नेक्स्ट देखिएगा friends, match the Harappa site and location. तो यहाँ पे कुछ हड़प्पा साइट दिए गए हैं और आपको लोकेशंस दिए गए हैं, मैच करना है। तो देखिए कोट डिलजी जो है फ्रेंड्स ये लोकेटेड है इनमें से सिंध में। इसके अलावा बात करें कालीबंगन की तो ये राजस्थान में है। लोथल है फ्रेंड्स गुजरात में और हरियाणा में है राखीगढ़ी। तो इस तरीके से आपको मैच कर लेना है। तो देखिए पहला जो थर्ड था तो यहाँ पे ऑप्शंस में थर्ड एक ही में है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, butterflies are an example of dash category of animal kingdom. तो जैसे अभी हमने थोड़ी देर पहले टीनोफोरा पढ़ा था, है ना, जिन्हें कॉम जेलीज कहा जाता है, उसी तरीके से फ्रेंड्स बटरफ्लाइज जो है ना ये आते हैं अंडर आर्थ्रोपोडा। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। तो यहाँ पे देखिए ये सारे फाइलम जैसे मैंने आपको बताया हम आगे डिस्कस करेंगे। जो एनिमल किंगडम होता है इसको दो लेवल में कैटेगराइज किया गया है, सेलुलर लेवल और टिश्यू ऑर्गन लेवल। तो यहाँ पे जो आप देख रहे हैं ये सारे फाइलम्स होते हैं, पॉरीफेरा, सिलेंट्रेटा, टीनोफोरा जिसके बारे में अभी हमने पढ़ा था, प्लेटीहेलमिन्थिस, एस्केलमिन्थिस और इसके अलावा ये सारे भी इसके पार्ट्स हैं, ठीक है। तो हम इनको डिटेल में आगे आने वाले वीडियोस में कवर करेंगे, तो जल्दी से आप चैनल को सब्सक्राइब करें और ये वीडियोस को कंटिन्यू करें देखना, ठीक है। Next, which of the following are the most abundant white blood cell. तो इनमें से सबसे ज़्यादा वाइट ब्लड सेल कौन से पाए जाते हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा neutrophils. Next question, which of the following have been names as capitals of Magadha in history. तो देखिए फ्रेंड्स इनमें से कौन-कौन से ऐसे साइट्स हैं जो मगध के कैपिटल रह चुके हैं, ये आपको बताना है, ठीक है। तो देखिए हस्तिनापुर जो है ये कभी कैपिटल नहीं था मगध का, बट पाटलिपुत्र और राजगृह ये दोनों कैपिटल रहे हैं। तो इनमें से ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, one and two. Next question की तरफ बढ़ेंगे, which of the following does not fall under the category of igneous rock. यानी कि इनमें से आप बताना है कौन सा ऐसा है ऑप्शंस में जो कि इग्निशियस रॉक नहीं है, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ये तीनों ग्रेनाइट, गैब्रो और बेसाल्ट जो है इग्निशियस रॉक होते हैं, ग्नीस जो है ये इग्निशियस रॉक नहीं है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। Next question, which of the following connects North America to South America continents. तो देखिए नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका को जोड़ने का इनमें से काम है किसका, इस्तमस ऑफ पनामा का। तो पिक्चर देखिए फ्रेंड्स, मैं आपके लिए यहाँ पे जूम करती हूँ। देखिए ये देख रहे हैं, ये है पनामा, ठीक है। तो ये ज्वाइन करता है नॉर्थ और साउथ अमेरिका को, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे। In which year Bodo and Santhali languages were added in the eighth schedule of Indian constitution. तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के जो एट्थ शेड्यूल है उसमें बोडो और संथाली लैंग्वेज को ऐड किया गया था in the year 2004। Right answer option number D. Next question, match the following. तो यहाँ पे आपको केमिकल फॉर्म, जो केमिकल नेम्स होते हैं वो दिए गए हैं और आपको मैच करना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए स्लेक्ड लाइम है ना, स्लेक्ड लाइम इनमें से कहा जाता है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को, तो वन का डी हो जाएगा। नेक्स्ट बात करें इनमें से बेकिंग सोडा की, तो बेकिंग सोडा को सोडियम बाइकार्बोनेट कहा जाता है, तो यहाँ पे हो जाएगा टू का सी, ठीक है। और नेक्स्ट बात करें वॉशिंग सोडा, तो वॉशिंग सोडा होता है सोडियम बाइकार्बोनेट। आप याद रखिए वॉशिंग सोडा में हमेशा सोडियम आता है, ठीक है। तो यहाँ पे थ्री का हो जाएगा बी, और फोर्थ एक और कौन सा बचा, कैल्शियम ऑक्साइड, तो क्विक लाइम हो जाता है कैल्शियम ऑक्साइड। तो डी सी बी ए इसका राइट आंसर है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका राइट आंसर। ओके, चलिए नेक्स्ट है consider the following statement about constitution. तो यहाँ पे कुछ आर्टिकल्स दिए हैं, कौन से सही हैं आप बताइए। तो देखिए यहाँ पे जो है फ्रेंड्स ऑप्शन यहाँ पे क्या है, article forty one, right to work, education and to public assistance in certain cases, ये बिल्कुल सही है। इसके अलावा बात करें article three sixty one, protection of president and governor, ये भी बिल्कुल सही है। बट आर्टिकल वन ट्वेंटी एट में ऑफिशियल लैंग्वेज, ये गलत है, ठीक है। तो वन एंड थ्री यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। ओके, बढ़ेंगे आगे। अगला क्वेश्चन है which of the following is the poet who composed Buddha Charita, a biography of Buddha. तो बुद्ध चरित इसको किसके द्वारा लिखा गया है, तो इसको लिखा गया है अश्वघोष के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। चलिए आगे बढ़ेंगे और फ्रेंड्स आपका ये लास्ट क्वेश्चन होता है, फिफ्टीथ क्वेश्चन है। देखिए the Herelu song is known as war song of which of the following states. तो देखिए हरेलू गीत जो है ये किस स्टेट का वॉर सॉन्ग है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा friends option number B Nagaland, ठीक है। तो नागालैंड में ये सॉन्ग गाया जाता है ऑन वॉर, राइट। तो फ्रेंड्स ये हो गए आपके top fifty most important question. Part one भी हमने ऑलरेडी कवर किया है, जहाँ पे हमने टॉप फिफ्टी कवर किए थे क्वेश्चंस, और ये पार्ट टू है इस सीरीज़ का। आगे आने वाले वीडियोस में हम और भी अच्छे अच्छे क्वेश्चंस जो एक्सपेक्टेड हैं इस एग्जाम में आने के उनको कवर करेंगे विद इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, ठीक है। तो आप इन सब वीडियोस को देखना मत भूलिएगा। अब आता है टेस्ट क्वेश्चन। देखिए आपको बताना है कि who is the author of my unforgettable memories. Very easy, मैंने आपको ये अच्छे से बताया था, डिस्कस भी किया था इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को, तो कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा who was the first chairman of ISRO. तो इसरो के पहले चेयरमैन कौन थे, इन दो इसका भी आंसर आपको हमें कमेंट करके बताना है, राइट। और फ्रेंड्स जैसे मैंने आपको बताया हमारी पीडीएफ जो है पेड पीडीएफ की वेबसाइट ये है W W W dot Ravi books P D F dot com. यहाँ से जाकर के आप रवि सर की जीके और करंट अफेयर्स की पीडीएफ को बाय कर सकते हैं। तो यहाँ से आप जाके बाय करें और अपने प्रिपरेशन को अच्छा बनाएं, राइट। तो फ्रेंड्स चलिए ये हमारा आज का लास्ट स्लाइड है। मिलते हैं एक और इम्पॉर्टेंट टॉपिक के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए thank you, have a nice day.